हेलो फ्रेंट्स मैं काजल काजल्स क्रेशन में आपका स्वागत करते हैं आज हम बनाने वाले हैं टेसल सीरिंग्स तो टेसल सीरिंग्स बनाने से पहले अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब करें और बाजू में दिये cotton thread, 2 patches, 1 cardboard piece, sketchy, glue, बस इतनी चीज़े हमें चाहिए, अब भी हम बनाना शुरू करते हैं तो पहले हम दोनों cardboard की साइप पे glue लगा देगे अब हम यहां से इसमें thread लपिटना शुरू करना है thread में एकदम पास पास लपिटना है अब स्क्ष करें अब लगान शुरू करते हैं तो बनानी की चाहिए इतना करने के बाद हमें फिर से दोनों साइट ग्लू लगाना है और इस बार में आगे पिछे दोनों साइट लगाना है और फिर ऐसे ही वापस हमें इसमें दागे लपिट में है इसके उपर उपर जाने के हमें डबल लेयर बनाना हुआ करता है अब भी अपना हो जाने के बाद मैं इस पर ग्लू लगा के इसे सुखाने रख देना है अब इस पर ग्लू लगा देंगे और अब इसे एक दम सुख में देंगे पाकी की प्रोसेस यह सुख चाने के बाद हम करेंगे तो यह सुख चाने के बाद हमें इसे बीच में से कट कर रहा है और इसे इसे पीछे से भी कट करना है और फिर एक एक लेयर को निकलना है और यहां पर हम ग्लू लगा देंगे और थोड़ी दुर के लिए इसे भी छोड़ देंगे और वैसे ही हम यह दूसरा बाला भी निकाल लेंगे और यहां पर भी हम ग्लू लगा आएंगे और इसे इसे प्लेस कर देंगे अभी हमी अमार एक पेस लेंगे और और इसमें ये पूराम लगा देंगे इसको नाप के पहले ग्लू लगाएंगे पूरे में अभी है और इसे सूखने के लिए छोड़ देंगे वैसे हैं दूसरे पेच में लगा लेंगे तो इन दोनों पर ग्लू लगाने के बाद हमें ये ये अधि येरिंग्स के लिए दो ये स्टेंड लेने इसके येरिंग्स के और दो ऐसे बटर पेपर इसमें ऐसे हम डाल लाए ये अगर इसमें भी ग्लू लगाके हमें इसमें चुटका दिना है ये इसे चिपका दिना है हमें दोनों येरिंग्स में ऐसे ही करना है अब हम इसे सूखने के लिए छोड़ देंगे तो ये हमारे एसे येरिंग्स बनके रेडी है अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूले और ऐसी नहीं नहीं वीडियो दिखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और